हेलो प्रेंट्स मैं सोहेल और आप देख रहे हैं टैकिस्टाइजोन चैनल दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने एंडर्ड मुबाइफॉन की स्क्रीन किस तरह रिकॉर्ड कर सकते हैं दोस्तों स्क्रीन रिकोर्ड करने के लिए व्लेशन पर आपको काफी एप।्सक्री के गैसे हैं既़ You के लोगों चैंड करके वहां अपना लोगो लगा सकते हैं और इस application का यह watermark है उसको भी आप desirable कर सकते हैं और जैसे कि आप वीडियो बनाते हैं वीडियो बनाने से पहले एक countdown line आती है यानि कि 3, 2, 1, start इस तरीके से तो आप उस countdown को भी वहां से बढ़ा सकते हैं या उसे घंटा भी सकते हैं और सबसे बड़ी बात इसकी यह है कि आप इससे fast cam भी कर सकते हैं यानि कि screen record करने के साथ साथ ही आपको fast cam का भी option देता है आपके display के उपर यह छोटी सी display आपको यह दे देगा वहां आपका चहरा नजर आ जाएगा यानि आपका जो front camera होगा उसके दुआरा आप वहां पर fast cam भी कर सकते हैं और बहुत ही कमान के application हैं बहुत बड़ी application है इसको मैंने भी इस्तिमाल किया है और काफी screen record भी की हैं और जैसे की काफी application में ऐसा होता है कि screen आगे चलती है और जो हमारी आवाज होती है recording जो होती है वो पीछे पीछे रह जाती है या पर recording आज़े चले जाती है इस screen बाद में चलती है मतलब जो video और audio होता है वो थोड़ा आवे पीछे हो जाता तो इस application के अंदर अभी जब तो मैंने ऐसा कुछ भी नहीं देखा है कि मतलब मैंने जो भी screen record की है वो screen और इसकी audio वह भी बहुत पहता रहती है अच्छी आवाज भी इसमे रिकॉर्ड होती है और एक्डम साथ चलती है दोरों चुछे तो मैं आपको सर्जेश्ट करूंगा कि आपको आपके जैन से इसके record करें कि मेरे यूज करावश आपवेर है और बहुत अच्छा काम करता है वाकि आपको एक छोटा सा टेटोरियल मैंने बना दिया है जो आपको बरार मेनेजर पका रहा होगा अगर आपने पहले इस mobile phone के नहीं इंस्टॉल किया है तो आप यहां से देख सकते हैं चोटी से वीडियो में और इसको इंस्टॉल करने का तरीका और इसमें जो चैनल मैंने आपको बताए हैं वह आप यहां से देखकर चैनल कर सकते हैं और वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर पुर्द करें और चैनल को सबस्प्स्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग बाए बाए